आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि शुभ का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले शुभ का अर्थ समझते हैं। शुभ का अर्थ होता है मंगल, अच्छा या सकारात्मक, यानी कि कोई भी चीज़ जो अच्छी या मंगल होती है या सकारात्मक होती है तो उसे हम शुभ कहते हैं। तो शुभ का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा अशुभ, और अशुभ का अर्थ होता है बुरा, अशांत, नकारात्मक या अमंगल। तो आइए अब हम शुभ और अशुभ को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि उसे लगा यह समय शुभ है, या फिर इसका उल्टा आप कह सकते हैं कि उसे लगा कि यह समय अशुभ है, या फिर आप कह सकते हैं कि उसे कई शुभ संकेत दिखाई दिए, तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं कि उसे कई अशुभ संकेत दिखाई दिए।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।